10 गारंटी क्या है मैं एके करके बताता हम सबसे पहली गारंटी है देश के अंदर 24 घंटे बिजली का इंतजाम करेंगे कैसे करेंगे हमारे देश में 3 लाख मेगावाट बिजली प्रड्यूस करने की ख्षमता है केपैसिटी है देश की पीक डिमांड गर्मियों के अंदर Peak Demand देश की सबसे ज़्यादा डिमांड होती है दो लाक मेड़ावड तो आज हम हमारा देश जितनी बिजली पैदा कर रहा है, पैदा कर सकता है जितनी डिमांड है उससे कहीं ज्यादा बिजली पैदा करने की हहारी क्च्शमता है लेकिन मेरे घर के अंदर फिर भी पावर कट लग रहे हैं क्यों? मैनेजमेंट खराब है दिल्ली में भी यही हाल था, पंजाब में भी यही हाल था बिजली तो थी लेकिन मैनेजमेंट खराब था हमने management ठीक करके दिल्ली में भी 24 गंटे बिजली का इतिज़ाम किया, पंजाब में भी किया, देश में भी करके दिखा सकते हैं, क्योंकि हमें experience है. देश के गरीब लोगों को बिजली मुफ्त दी जाएगी. दिल्ली में करके दिखाई, पंजाब में करके दिखाई, पूरे देश के अंदर फ्री कर सकते हैं, सवा लाख करोड रुपए का खर्चा आएगा, एक ही कैलकुलेशन करके लाया हूं मैं, मैं हवा में गारंटी नहीं देता, केजरिवाल की गारंटी एक ब्रैंड है, मार्केट के अंदर, अगर हम कुछ बोलते हैं तो वो पूरी करते हैं, तो सवा लाख करोड रुपए का खर्चा आएगा, सवा लाख करोड रुपए हम इंतिजाम करेंगे, सवा लाख उसके अंदर पूरे देश के गरीबों को दोसो दोसो योलिट बिजली मुफ्ट मिल सकती है, आज भी हमारे देश के गरीब लोगों को, यह बिजली की पहली गारंटी थी, दूसरी गारंटी है शिक्षा की, कोई भी देश तब तक तरक्की नहीं कर सकता, जब तक उसके हर बच्चे को अच्छी शिक्षा का इंतिजाम ना कर दिया जाए, अगर किसी देश के अंदर धेरो लोग अनपड़ें, अगर किसी देश के अंदर जादा बच्च, कई बच्चों को, बिलो स्टेंडर्ड, सब क्वालिटी, गंदी, बेकार शिक्षा मिलती है, वो देश कभी आगे नहीं बसले, आज हमारे देश के अंदर सरकारी स्कूलों क बुरा हाल है, तस लाग सरकारी स्कूलों के अंदर अठारा करोड बच्चे पढ़ते हैं, जिनका कोई बविश्य नहीं है, दिल्ली के अंदर हमने करके दिखाया, पंजाब के अंदर करके दिखाया, देश के सारे सरकारी स्कूलों को शानदार बनाएंगे, अच्छे और फ्री शिक्षा का इंतिजाम किया जाएगा, अगर आप अमीर हैं, अपने बच्चे को प्राइवेट में बेजना चाहते हैं, बेजिए, लेकिन आप अगर सरकारी स्कूल में अपने बच्चे को बेजते हैं, तो प्राइवेट स्कूल से किसी एक परसेंट भी कम नहीं ह होगे इस शिक्षा का इंतिजाम, गाओं गाओं के कोने कोने, देश के कोने कोने में अच्छी शिक्षा का इंतिजाम करेंगे, दिली में किया, पंजाब में किया, हमें करना आता है, हमारी नियत है, हम ये काम आजादी के वक्त हो जाना चाहिए था लेकिन नहीं हो, देर आ करोट रूपे राज्जेसरकार देगी साल हर साल पांसाल में हरसाल 50 हजार करोड रूपे का खश्चा ये में history मेरे देश के बच्चा बच्चा और 18 पर दुच्च जो कोई ऐ जाए। तीसरा स्वास्थ है अगर मेरे देश की जनता स्वस्थ होगी बिमारी नहीं होगी तो देश तरक्की करेगा पढ़ी लिखी जनता होगी स्वस्थ जनता होगी तो यह 140 करोड लोगी तो इस देश को आगे ले जाएंगे कोई एक प्रधानमंत्री थोड़ी देश को आगे ले लोगों को अच्छे इलाज का इंतिजाम करेंगे आज अगर किसी को कि घर में कोई बिमार हो जाए बड़ी बिमारी हो जाए सरकारी अस्पतालों का बुरा हाल है पुरी देश के अंदर और प्राइविट वलों ने लूट मचा रखी है पूरे देश में कोने कोने में हर गाओ होने वाले हर व्यक्ति का पूरा इलाज मुफ्त होगा इंशुरेंस के अधार पे नहीं होगा ये बहुत बड़ा स्कैम है जितनी सरकारी राज्य सरकारें के इंदर सरकार इंशुरेंस अधारी जो स्कीम बनाती हैं ये सब बहुत स्कैम हैं इंशुरेंस कंपनी के साथ हम इ हाँ गाओं के अंदर infrastructure create करेंगे health infrastructure create करेंगे अस्पताल बनाएंगे महला क्लिनिक बनाएंगे ताकि लोग सी वहाँ जाके अपना इलाज करा सके और सबका इलाज मुफ्तोगा चाहिए अमीरों चाहिए गरीब हो इसके लिए पांच लाग करोड़ रुपए का खर्चा आएगा धाई लाग करोड़ राज्य सरकार देगी धाई लाग करोड़ केंदर सरकार देगी पांच साल के अंदर पांच लाख करोड रुपए हर साल पचास-पचास हजार करोड का खर्चा आएगा राष्ट्र सर्वोपरी हमारी चौथी गारंटी चीन ने हमारे देश की जमीन पर कब्जागर लिया है हमारी केंदर सरकार से जब भी पूछा जाए वो कहते हैं कोई नहीं आया कुछ नहीं ह हुआ लुए कि सब जानते हैं पूरी दुनिया जानती है सैट्रलाइट का जमाना हैं सब के पास तस्वीर तो हमारे देश की जितनी जमीन पे चाइना ने कबजा किया हुआ है उस जमीन को चाइना के कबजे से छुड़वाएंगे इसके लिए एक तरफ डिप्लोमेटिक लेवल पर एफर्ट्स किये जाएंगे और सेना को पूरी स्वतंतरता दी जाएगी कि वो इसके बारे में जो दम उठा सकती है सेना को आज जो रोका जा रहा है वो रोका नहीं जाएगा आज हमारी ये अगनीवीर योजना जो है कि हमारे युवाओं को फॉज में भरती करके चार साल के बाद निकाल दिया जाता है लोगों की एक ओनर्शिक नहीं बनती है चार साल के बाद अगर आप निकाल देंगे तो एक तरह से हम सेना को सबसे कटिंग एज लेवल के उपर हम कम जोर कर रहे हैं ये अगनीवीर योजन सेना के लिए भी भूत हानिकारत है और जो बच्चे युवा हमारे अगनीवीर बनके जा रहे हैं वो लोग भी बहुत रस्त हैं अगनीवीर योजना को बंद किया जाएगा जितने बच्चेव को अभी तक अगनीवीर में शामिल किया जाए उनको पक्का डेकलेर किया किया जाएगा जाएक देश की शुरुथ के साथ खिलवड नहीं किया जा सकता च्छटी गारंटी किसानों के लिए किसानों को आप इज्जट की जिंदगी दे सकते हैं अगर आप उनको उनकी फसलों के पूरे दान दे दें किसान कोई भीक नहीं मांगरा किसान अपना हक मांगरा है किसान अपनी बारिश में धूप में मेहनत करके और अपनी फसल उबाता और उसको फसलों के पूरे दाम नहीं मिलते तब वो अपने रिन नहीं चुका पाता आत्मुत्या करने के लिए मजबूर होता अगर आप उसकी फसलों के दाम सुनिश्चित कर दें तो किसान को आप से कोई फेवर नी चाहिए स्वामिनाथन रिपोर्ट के अधार के ऊपर किस अधियों को कई दश्कों से दिल्ली के लोगों का खक है बेरुजगारी आज पूरे देश का युवा बेरुजगारी से तरस्त है इसके लिए हमने बहुत डीटेल्ड प्लैनिंग किये हमारे मंत्रियों ने हमारी टीन ने बैठके सब लोगों ने बैठके कि एक साल के अंदर दो करोड रोजगार का इंतजाम किया जाएगा ताकि हमारे युगों को बेरुजगारी से निकाला जासे कि यह मर्दी बेज इमांदार लोगों को जेल भेजने और बैमानों को सं रक्षन देने की आज जो मजूदा वीवस्था है इस वेवस्था को समापत किया जाएगा दिल्ली और पंजाब में जिस तरह से हमने भरष्टा चार पर दोनों लेवल पर छोटे लेवल का भरष्टा चार में जो वार किया ए उसी लेवल पर एफेक्टिव तरीके से पूरे देश को भरष्टा चार से निजा दिल्वाई जाएगे और दस्मी और आखरी गारंटी व्यापारियों के लिए अगर किसी देश के अंदर व्यापारी और उद्योगुपती खुल के व्यापार नहीं कर सकते अपने व्यापार को नहीं बढ़ा सकते तो वो देश कभी तरक्ती नहीं कर सकता उस देश के अंदर कभी जॉब्स पैदा नहीं हो सकते हैं और यह डेटा बताता है कि पिछले आठ दस साल के अंदर इस देश के बारा लाख हाई नेट वर्थ इंडिविजुल्स बड़े बड़े अमीर लोग इस देश के अंदर व्यापार और द्योग बंद करके विदेशों में चले गए हैं क्योंकि इस देश के अ और लीगल विवस्थाओं को सरली करन किया जाएगा और एक ऐसी विवस्था की जाएगी कि अगर इस देश के अंदर कोई सही तरीके से व्यापार करना चाहे तो व्यापार कर भी सकता है उद्योग खोल भी सकता है ज्यादा परमिशन्स की ज़रूरत नहीं होगी और व्यापार के साथ है तो इसके लिए सभी व्यापारियों को द्योग पतियों को आगे बढ़ने का मौका दिया जाएगा यह मेरी यह हम लोगों की डस गारंटी है और मजबूत गारंटी है और मैं समझता हूं कि देश को इन सब उससे तरक्की मिलेगी